आई अफिस आपका एक बार स्वाज़त है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्रेकर में मनोविकार सेक्स रोख सम्मोहन तथा व्यस्तनमुक की तगियों महाराष्टे में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं सबके लिए मानसिक स्वास्त और वैसनमुक भारत यह हमारा मिशन है आज मैं आपको इताने मारा हूं अल्कोहलिक परसनलीटी के बारे यह इसका वर्णन में आपको करता हूं देखो आपके आजबाजू के लोग इसमें कोई बैटे है तो यह क्या हो रहा है कि यह लोग के शराब पीते रहते हैं इनका एकी सेंटे नर्दम रहता है कि ने मेरे को शराब की आदत नहीं है मैं शराब कभी-कभी लेता हूं ऐसा जूट बोलते रहते हैं और फिर शराब मैं कभी भी छोड़ सकता हूं ऐसा बोलते रहते हैं फिर रोज वो शाम को रात को घर में जाना खाएंगे, सो जाएंगे, या फिर जगराई करेंगे और घर से बाहर रात को निकल जाएंगे, या घर के लोगों को बाहर निकालेंगे, शराप की इतनी आदत ये लोगों को रहती है, कि उनको खुद के माबाप ने, जिन्होंने अपने को जन्म दिया, उनको भी वो आ कि मेरा कोई संस्ने यह या अपने बच्चे जो है जिननको अपने बड़ा किया पाला पोसाय पैदा किया उनके टरप और विनका कोई लंगा रहता नहीं है उनको सिर्फ एकई रहता कि बस एक ही प्याला, एक ही ग्लास होना है मुझे और वो शराब का होना है, बाकि कुछ भी नहीं, यह बार बार जूट बोलते रहते हैं, और जूट बोलके घर से पैसा लेके जाएंगे, लोगों को जूट बोलेंगे, लोगों के पास में जाएंगे हर से पैसा नहीं मिला तो क कि मेरी मा बीमार है मा को हस्पिज में ले जाना है ये कुछ लोग तो इतने जुड बोलते हैं कि या अभी मेरे पास में एक व्यक्तिको लाया था उसने तो एक दिन में पांच चार रुपए जमा कर लिए लोगों को बोल-बोल के कि मेरी मा मर गई है और उसके अंतिविदी को मेरे पास पैसे नहीं है तो उसने किसे 500-200 ऐसे लोग ऐसे पैसे जमा किये 500 रुपए शराप पी ते रहा और बाद में फिर उसको उठा के मेरे पास मिला है ये लोग रात में घर में खुद आते नहीं है जितनों जिनको बहुत ही जाना नशा है वो कहीं रस्ते में मेरे पोली से अटा के लाएंगे या फिर पिर प्लीस पकड़ के दे जाएंगी रादबर पुलीस का स्टेड में रखेंगे और उनको लेगे आएंगे volunteered कुई बबहुत पास में करेंगे जगड़े क और पिर वहां से उसको पकड़ restrict कर रेंगे उनको घर पे बहुत देंगे कभी ना कभी तो शराब छोड़ेंगा तो आभी बोल रहा है तो शराब आज आज हम चुट्टी कर लेते हैं। दो दिन के बाद मैं छुट्टी कर लेते हैं, घर पे जले जाते हैं, फिर यह शराब पीता है, तो मैं उनको पूछता हूँ बार-बार कि अभी तक इसने कितने बार कसम खाई हुए, कितने बार ऐसा आपको बोला है कि मैं शराब छुड़ूँगा, बोले भी इसमें तो और कि मैं शराब रएको विश्वास कर रहे हैं, अभी उसका इलाज करौने को त incor信 stoop कर ने होता है, फिर हमको कभी जबरदस्थी करने पर थे कियो वाइलप हो जाता है, अपने आपको जख्म कर लेता है, खुढको इंजूरी कर लेता है, कहीं गिर जाता है, फिट्श हम य इतनी घुरुणा आ गई है, ऐसा लगता है कि मर गया तो अच्छा है भी हमको यह होना ही नहीं, तो उसका जो करना हो कर लो, मतलब यहां तक लोग आया रहते हैं, तो मगर उनको तो रहना ही पड़ता है हमारे पास में, फिर वो हस्पिल में रहते हैं, उनका इलाज हम करते है जैसा मैंने बाकी वीडियो में बोला है कि उनका शैरिक इलाज करो जो बीमारी है, मांसी की इलाज करो, उनका इलाज करके एक बार वो acute condition जो है, serious condition ठीक हो गई, उसके बाद में फिर psychotherapy, family therapy, occupational therapy, ऐसा सब बाद में उसका इलाज करते रहते हैं, तो यह है alcoholic personality, कि जो बाकी power जो है, इच्छा जो बढ़ जाती है, sex की power कम हो जाती है, उनको लगता है कि मैंने sex करना चाहिए, sex करने के तो sex होता नहीं है, और फिर उसके लिए वो दोशी पकरते पत्नी को, और बोलते कि इसका कही ना कहीं, बाहर किसी के साथ में कुछ होगा, ऐसा doubt करते है, और इसलि इसलिए ऐसे के लोगों को blame करना, कुछ भी हो गया एंगे जो लोगों को blame करते है, हर दम चिड़ चिड़े रहते है, और पैसा खर्चा करते है, जूट बोलते रहते हैं बार-बार-बार-बार, और इनके साथ में जेना बाके लोगों को इतना असंभव हो जाता है, कि यह है कि यह मर गया तो अच्छा है, मगर घर के लोगों ने stand लेना जरूरी है, alcohol addiction यह बिमारी है, alcoholism यह बिमारी है, कोई कारण ऐसा हो गया बच्छपन में, कि जिसके वज़ेदे उसने पिना चालू कर दिया, अब उसकी वह आदत बन गई, अभी उसकी भी वह मजबूरी है, वह नहीं छोड़ सकता है, क्योंकि हर शराबी आदमी को सुबह उठने के बाद में ऐसा लगता है, कि अभी मेने शराब छोड़ना चाहिए, तो हॉस्पिटल में लाने का क्षण जो है, वह सबरे, जब उठना है, शराब उतर जाती है, तब हॉस्पिटल में लाना चाहिए लोग रात को लाते हैं शराब पीने के बाद में, वहाँ कुछ फायदा नहीं क्यों बोलता है मेरे को और शराब होना, तो रिलेटिस को यह जानना जरू है कि शराब छोड़ने का क्षण जो है, या टाइम जो हॉस्पिटल लाने का हो है, सुबह जब बोलता है मुझे शरा फ्री जीवन जी सकता है, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लोगों को शेर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, थैंक्स फर बॉचिंग आपको बॉचिंग